कुरुक्षेत्र में 7 वर्ष की नन्नी भच्ची के साथ दुष्करम का मामला सामने आया है ले रहे बोले का नाम लेने जा रहे कावड एक अधेड उमर के व्यक्ति ने मानवता को शरम सार कर दिया है जानकरी अनुसार कुरुक्षेत्र की एक कलोनी की साथ वर्षिय बच्ची अपने पिता के साथ कामड लेने के लिए हरिद्वार गई थी बाब बेटी के साथ उसके पिता का एक दोस्त भी था जानकारी के नुसार धर्मनगरी कुरुक्षेत्र और हरिद्वार के बीच गाउं भगवानपूर उत्तर प्रदेश के पास उस व्यक्ति ने अपने दोस्त की साथ साल की बच्ची के साथ दुशकरम किया घर पहुची तो बच्ची ने सारी घटना अपनी दादी को बता दी इसके बाद बच्ची की दादी ने कुरुक्षेत्र के थाना शहर में शिकायत दर्ज करवाई और बताया कि बच्ची के पिता के साथ कावड लेने गए उसके दोस्त रजिंदर ने भंडारे की जगां बच बच्ची की हालत को देखते हुए डक्टरों ने बच्ची को दाखिल कर लिया जिसको प्राथमिक उप्चार देने के बाद घर बेज दिया गया है चलिए देखते हैं इस घटना पर मेडिकल सुप्रीडेंट और पुलिस अधिक्षक आस्था मोधी ने क्या कहा कि जगेती जहां पर उसको सॉल्ट किया गया तो उसके फादर के साथ जाके हमने जो निशान देई करी है तो यह भगवानपूर है हारद्वार डिस्ट्रिक में वहां पर उसके फादर की फ्रेंड में से सेक्श्विली असॉल्ट किया गया तो अभी तक आरूपी को कि अपनी फामिली के साथ है ग्रांद मादर ने आखे हमें कम्प्लेंट दी थी बच्ची जब वापस पहुंची थी कुरुक्षेत्र तो उसना अपनी दादी को बताया था दादी हमारे पास नाई थी दादी के साथ बच्ची आई थी तो कल वो छॉस्पटल में थी क्योंक कराया गया तो उसके बाद उससे कल शाम को डिस्चार्ज कराया गया था वो अपनी फामिली के साथ है कोटी बच्ची जोकि इन पुषेत्र की इसी करोनी के रहने बादी है तो सवाल्ट के हिस्त्री के साथ आखे लोगी और उसको ड़क्तरों के बोड़ दोवारा रॉक्तर अर्थ प्रकाश के लिए कुरुक्षेतर रजे कुलतार सिंग की रिपोर्ट ताजा अपडेट्स के लिए अर्थ प्रकाश टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें झाल